और जॉइंट्स में इस हद तक प्रॉब्लम लोगों को हो रहा है, लेकिन अब बच्चों को दिक्कत हो रही है, कम उम्र में दिक्कत हो रही है, जॉइंट की समस्याएं बहुत ज्यादा आ रही हैं।
हम दूध का सेवन धीरे धीरे करते कम करते जा रहे हैं। हमारा बाहर निकल के स्पोर्ट्स खेलना बच्चों में वो सब भी खत्म हो गया है।
आजकल लोग कहते हैं वीगन डाइट, मतलब आप दूध लीजिए ही नहीं। अब एक आप कह रहे हैं आजकल लोग दूध नहीं पीते।
हाँ, ये विचारधारा हो सकती है कुछ लोगों की, कुछ रिसर्चर्स की, कि हमें दूध का सेवन नहीं करना चाहिए, पर इसका ये मतलब नहीं कि हमारे शरीर में कैल्शियम नहीं जाना चाहिए।
झुक के चलते हैं, एक हाथ काम नहीं करता है। क्या मेडिकल साइंस जो क्लेम करता है कि इतना डेवलप हो चुका है, क्या इनको ठीक नहीं रख सकता है?
सही मायने में कहें तो उसे समस्या नहीं माननी चाहिए। जब हमारी उम्र बढ़ेगी तो इस प्रकार की बदलाव आएंगे।
ऑस्टियोआर्थराइटिस क्या स्टार्टिंग पीरियड में ही पकड़ा जा सकता है?
आप इस समस्या को छुपा नहीं सकते, चाहे आप जितने भी अज्ञान हो, आप अगर पढ़े लिखे नहीं हैं, आप छोटे बच्चे भी हो, तब भी आप इसको पहचान सकते हैं।
नमस्कार, मैं हूं पंकज कुमार। इस विशेष कार्यक्रम में मेरे साथ एक मेहमान हैं, जी हां, जिन्होंने चिकित्सा के क्षेत्र में शानदार काम किया है। आपको यह बता दें कि जिन लोगों को जॉइंट रिप्लेसमेंट की जरूरत पड़ती है, क्योंकि आपको मालूम है कि बहुत सारे लोग बड़े ही क्रोनिक एंथ्राइटिस से, आर्थराइटिस से परेशान रहते हैं, उनको बहुत हड्डी का दर्द रहता है, जोड़ों का दर्द रहता है, बड़ी दिक्कत रहती है, जगह-जगह पर घूमते हैं, समुचित इलाज नहीं मिल पाता। तो निश्चित तौर पर उन्हें एक ऐसे चिकित्सक की जरूरत होती है जो कि उनका इलाज कर सके। आज हमारे साथ वैसे ही एक चिकित्सक हैं जिनका नाम है डॉक्टर स्वरूप पटेल, और वो डायरेक्टर रोबोटिक जॉइंट रिप्लेसमेंट हैं। मतलब जॉइंट रिप्लेसमेंट किस प्रिसीजन के साथ किया जाए, कितना परफेक्शन के साथ किया जाए, इसमें इनकी मास्टरी है। और खास बात यह है कि इन्होंने इस लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बनारस जैसे शहर में किया है, ताकि आसपास के क्षेत्र के लोग जो कि गांव में रहते हैं, जिनके लिए दिल्ली आना संभव नहीं है, मुंबई जाना संभव नहीं है, जिन्हें बहुत तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, वो इनके पास आ सकते हैं और ये उन्हें उस तरह की टेक्नोलॉजी से उनका इलाज कर सकते हैं, वो भी उतने ही किफ़ायत में कि उन्हें और कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ सकती है। तो मैं सबसे पहले डॉक्टर स्वरूप पटेल का अपने इस खास एपिसोड में बहुत स्वागत करता हूं। डॉक्टर स्वरूप पटेल, आपका बहुत स्वागत है TV9 के इस प्लेटफॉर्म पर।
धन्यवाद।
Thank you. Doctor Swaroop Patel, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि आजकल लोगों को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम जॉइंट्स में क्यों होता है, और जॉइंट्स में इस हद तक प्रॉब्लम लोगों को हो रहा है, जबकि हम कहते हैं कि अब हम लोगों का लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ गया है, हम जीना सीख गए हैं, हमें पता है क्या खाना है क्या नहीं खाना है, लेकिन अब बच्चों को दिक्कत हो रही है, कम उम्र में दिक्कत हो रही है, जॉइंट की समस्याएं बहुत ज़्यादा आ रही हैं, कूल्हे टूट जा रहे हैं, तो इतने तरह की प्रॉब्लम्स लोगों को हो रही है। और हम कहीं भी, क्योंकि अगर मैं बात करूं दिल्ली में तो लोग अलग-अलग हॉस्पिटल में चक्कर काटते दिखते हैं और उनको हमेशा लगता है कि उनकी जो परेशानी है उनसे उनको निजात नहीं मिल पा रहा। तो ये समस्या इतनी बढ़ती क्यों जा रही है?
इस समस्या के बढ़ने का कारण हम लोग स्वयं, ऐसा कहने से लोग आए तो आश्चर्यचकित भी हो सकते हैं, पर हमने अपनी डाइटरी और अपनी लाइफस्टाइल, हमने अपने खाने पीने की शैली, हम बाहर का बहुत ज़्यादा खाने लगे, हमने एक्सरसाइज करना बंद कर दिया, हमने अपने शरीर का बहुत ध्यान नहीं रखा, हम दूध का सेवन धीरे धीरे करते कम करते जा रहे हैं, हमारा बाहर निकल के स्पोर्ट्स खेलना बच्चों में वो सब भी खत्म हो गया है। तो आप बदलाव देखेंगे कि अब हम अपने घर के अंदर बहुत ज़्यादा सीमित होते हैं, कार में बैठ के कहीं चले जाते हैं, तो हमारा वॉकिंग भी कम होता जा रहा है, हमारी डाइटरी हैबिट भी बदलती जा रही है। आदमी पहले अपने घर पे ही खाता था, अब वो बाहर रेस्टोरेंट इस तरीके की चीज़ों से खाता है, अब ऑनलाइन मंगा के खाता है। हालांकि मैं इसके विरोध में नहीं हूं, लेकिन हमें अच्छा खाना है, हमें स्वस्थ रहना है, हमें एक्सरसाइज करनी है, अपने वजन को संतुलित रखना है। समय समय पे जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, हर उम्र के पड़ाव पे कुछ शरीर शारीरिक जरूरतें होती हैं, उसे हमें समझना है और उनमें अगर हम कोई कमी कर रहे हैं तो हमें उसे दूर करना है। अगर हम ऐसा कर पाते हैं तो हम बहुत सारी समस्याओं को, जिनमें से जोड़ों की गठिया और ऑस्टियोआर्थराइटिक पेन्स, ये सारी चीजों को हम दूर कर सकते हैं।
अब आपने बिल्कुल ठीक कहा, लेकिन मैं एक सवाल बीच में पूछना चाहूंगा।
ठीक
आपका जो एक्सपर्टीज है उस पर तो मैं बात करूंगा ही करूंगा, लेकिन मैं चाहूंगा कि आपके माध्यम से पहले दर्शकों को यह बताया जाए कि समस्या है तो क्यों है, क्योंकि अगर ये दर्शक जान जाएंगे, कहते हैं ना precaution is better than cure, तो अगर प्रिकॉशंस लेना शुरू कर देंगे, क्योंकि आजकल लोगों में एक ये फीलिंग्स अब भी आ रही है कि अब हम अपने हेल्थ का बेहतर ध्यान रखते हैं, हमारे अंदर अवेयरनेस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, लेकिन हम देखते हैं कि अब लोग ज़्यादा बीमार पड़ते हैं।
जी
एक तरफ टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट दिखता है, मेडिकल फैसिलिटीज बढ़ती जा रही है, तो दूसरी तरफ बीमारियां भी बढ़ती जा रही। तो मैं इसीलिए आपसे ये सवाल कर रहा था कि बहुत तरह का कंफ्यूजन भी तो हमें इंटरनेट के माध्यम से, अलग-अलग लोगों के माध्यम से आ, हमारे अंदर फैल जाता। आजकल लोग कहते हैं वीगन डाइट, मतलब आप दूध लीजिए ही नहीं। अब एक आप कह रहे हैं आजकल लोग दूध नहीं पीते, कहीं पर यह कॉन्सेप्ट चल जाता है कि भाई आप इस तरह का डाइट लीजिए क्योंकि ये जो दूध हम पी रहे हैं वो बड़ा अननेचुरल सा दूध है, क्योंकि इसमें जो प्रोटीन है वो डाइजेस्टेबल नहीं है, और वो पता नहीं न्यूजीलैंड का रिसर्च वगैरह भी कोट कर देते हैं क्योंकि हम जर्सी गाय का दूध पी रहे हैं, पहले देसी गाय के दूध में आ, कोई और प्रोटीन होता था, विटामिन्स होता था, जर्सी में कोई और है जो कि ह्यूमन बॉडी के द्वारा डाइजेस्टेबल नहीं है, इसलिए हमें नहीं पीना चाहिए। तो एक ये भी फैशन काफी चल गया है कि मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट से दूर रहिए, पर अगर आप मिल्क नहीं लेंगे तो आपका बोन कैसे ठीक रहेगा, और बोन ठीक नहीं रहेगा तो आप चल कैसे पाएंगे, खड़े कैसे हो पाएंगे। तो मुझे लगता है डॉक्टर साहब लोगों का भी कंफ्यूजन होगा, मेरा भी कंफ्यूजन है, कृपया इसको दूर करें।
हाँ, हमें लगता है आपके सवाल बिल्कुल सही है। जितनी ज्यादा रिसर्च होगी उतनी ज्यादा चीजें सामने आती हैं और, और कुछ समय के लिए उस पर कंफ्यूजन का विषय भी बना रहता है, विशेषज्ञों के लिए भी और एक सामान्य व्यक्ति के लिए भी। हमें अपने वापस जाना पड़ेगा आज से 50, 60, 100 साल के आसपास पीछे। इस प्रकार की जो समस्याएं हमें आज हो रही हैं, जैसे जोड़ों में गठिया, जोड़ जोड़ों में दर्द, कमर में दर्द, चक्कर, नींद ना आना, इस प्रकार की समस्या आज से 50 साल 100 साल पहले नहीं थी। वहां अलग समस्याएं होंगी, पर यह समस्या नहीं थी। यह समस्या न होने का कारण क्या था? शुद्ध भोजन मिलता था, चाहे वो मांसाहारी हो चाहे वो शाकाहारी हो। लोग उसे पाने, अपनी जीवन शैली जीने के लिए मेहनत करते थे, तो शरीर एक श्रम करता था जिससे कि और बेहतर बनता था, जो कि आज युग में छूटता जा रहा है। जैसे रही बात हमारे कैल्शियम दूध न लेने की, तो कैल्शियम एक बहुत जरूरी पार्ट है। हाँ, ये विचारधारा हो सकती है कुछ लोगों की, कुछ रिसर्चर्स की, कि हमें दूध का सेवन नहीं करना चाहिए, पर इसका यह मतलब नहीं कि हमारे शरीर में कैल्शियम नहीं जाना चाहिए। हमें अन्य और तरीकों से कैल्शियम को शरीर में रखना ही रखना है। अगर ऐसा नहीं होगा तो हड्डियां कमजोर होंगी, जल्दी टूटेंगी, जल्दी खराब होंगी, बेंड होंगी, बहुत सारी समस्याएं आएंगी। तो उस लिस्ट में नहीं जाकर, पर मैं अपने श्रोताओं से, सभी से इस बात का आग्रह करूंगा, तीन चीज बहुत महत्वपूर्ण है। आप किसी भी विचारधारा को मानते हो, शरीर में जो जरूरी तत्व है वो आप तक पहुंचने चाहिए जिस भी माध्यम से।
मेरा अपना पर्सनल ये होगा, जैसे हम पहले जीवन जीते थे उस पे चलें, दूध पिएं, फल फूल खाएं, ताजी सब्जियों का प्रयोग करें, फ्रिज में रख के दस दिन बाद ना पका के खाना खाना खाएं, बाहर से खाना खाना हमें कम कर देना चाहिए और जो भी पकाएं घर पे बनाएं। तो चीजों को अगर आप ऐसा करें, एक्सरसाइज करें, खेलने कूदने की आदत रखें, थोड़ी सी अपने लाइफस्टाइल को बाहर ले जाएं घर से, क्योंकि अगर हम ऐसा कहेंगे तो लोग कहेंगे पॉल्यूशन बहुत है मेट्रोज में, ये है वो है, पर अगर आप बाहर जाएंगे तो आप शायद प्रकृति को भी सुधारेंगे और अपने आप को भी। घर में बैठ के फिल्टर लगा लेने से शायद समस्या का समाधान नहीं हो सकता। तो हमें कुछ चीजों में वापस जाना चाहिए, रिट्रोस्पेक्टिवली देखना चाहिए कि वो इतने सालों से सही चलती आ रही थी, आज उसे अचानक से चैलेंज कर देना या उसे रोक देना बहुत उचित नहीं होगा।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और आपने बिल्कुल बड़ी अच्छी बात कही कि more you sweat more you shine. इसका अलग-अलग मतलब निकाला जा सकता है, लेकिन बड़ा सीधा सा बात है कि आप पसीना निकालेंगे, वर्जिश करेंगे तो आप स्वस्थ रहेंगे। और इसका दूसरा मतलब ये भी है कि आप जिस भी क्षेत्र में हैं खूब मेहनत करिए, तभी आप चमकिएगा, निखरिएगा। जैसे हमारे सामने डॉक्टर बैठे हैं, इन्होंने अपने फील्ड में बहुत मेहनत किया है, इसलिए आज हम इनका इंटरव्यू भी कर रहे हैं क्योंकि ये अपने क्षेत्र में निखर रहे हैं। सवाल ये है कि लोगों को बात होता है, लोगों को गठिया होता है, इन सारी बीमारी को बताया जाता है कि ये लाइलाज बीमारी है, इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है। डॉक्टर पटेल, मैं आपसे ये समझना चाहूंगा कि क्या वाकई एलोपैथ में इसका इलाज है, क्योर है? क्योंकि मैं बहुत लोगों को देखता हूं एक उम्र के बाद वो कहते हैं बात से परेशान है, गठिया से परेशान है, सीधा चल नहीं पाते, झुक के चलते हैं, एक हाथ काम नहीं करता है, बहुत तरह की समस्याएं हम देखते हैं और अचानक हमें लगता है कि आखिरकार इनको हो क्या गया है। क्या मेडिकल साइंस जो क्लेम करता है कि इतना डेवलप हो चुका है, क्या इनको ठीक नहीं रख सकता है? क्या इनका क्योर नहीं कर सकता है? तो थोड़ा इस पर विस्तार से बताएं आप हमें।
हाँ, तो गठिया आप सब लोग जानते हैं, अगर नहीं जानते तो मैं बता दूं, सौ से ज्यादा प्रकार की होती है, पर उनमें से कुछ ही हमारे जीवन को बहुत ज्यादा ग्रसित करती हैं, जिनमें से एक सबसे सामान्य है ऑस्टियोआर्थराइटिस। ऑस्टियोआर्थराइटिस उम्र के साथ होने वाली समस्या है। अब अगर सही मायने में कहें तो उसे समस्या नहीं माननी चाहिए। जब हमारी उम्र बढ़ेगी तो इस प्रकार की बदलाव आएंगे। अगर हम दूसरे रूप में देखें तो अगर हम बूढ़े होंगे तो हमारे बाल सफेद होने हैं, किसी के कम, किसी के ज्यादा, किसी के जल्दी, किसी के लेट। तो अगर हम उसे एक प्रॉब्लम की तरह देखेंगे तो ये उचित नहीं होगा। जैसे हम उम्र बढ़ती है, हमें मोतियाबिंद आती है, हमारे चेहरे की झुर्रियां आती है, तो हम उसे प्रॉब्लम की तरह नहीं देखेंगे। वो एक एज के साथ ये चीजें आनी है।
प्रॉब्लम तब है जब वो दर्द के साथ एसोसिएट हो जाती है। दर्द हमारे शरीर में गलत चीज नहीं है, वो एक संकेत है जो बताता है कि आपको अब इस समस्या के लिए कुछ करना चाहिए। तब वो समस्या बनती है और उसको करने के लिए जागरूक होना पड़ेगा और डॉक्टर से मिलना पड़ेगा। उम्र के साथ होने वाली समस्याएं लाइलाज नहीं, लोगों के डर ने, भय ने, अज्ञानता ने उसे लाइलाज बना दिया है। जोड़ों की समस्या अगर है तो उसका समाधान है, कुछ दिन आप एक्सरसाइज, पीआरपी थेरेपीज, दवाइयां, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से एक अपना समय, उचित समय निकाल सकते हैं। मान लीजिए आप 50-55 के हैं, आप 60-65 तक इन चीजों से अपने लाइफ में बदलाव करके उस दर्द से मुक्ति पा सकते हैं। परंतु अगर आपकी समस्या और बढ़ जाती है तो फिर उसमें जॉइंट रिप्लेसमेंट जैसी चीजों के रास्ते हैं। इतना हमने जो टेक्नोलॉजी के फील्ड में आगे बढ़े हैं वो मेडिकल साइंस में भी आई है। अब इस प्रकार के जोड़ हैं जिनकी लाइफ बहुत ज्यादा है, हाई फ्लेक्स डिजाइन है कि आप सब कुछ कर सकते हैं, नीचे बैठने से ज्यादा उठना, दौड़ना, भागना, बाइक चलाना, सब कुछ।
पर मैं इस पर आता हूं, मैं बिल्कुल आता हूं, लेकिन मैं चाहूंगा कि आपने जो बताया ऑस्टियोआर्थराइटिस गठिया का एक प्रकार है जो कि बड़ा कॉमन है और इसमें लोगों को दिक्कत ज्यादा होती है। मैं चाहूंगा कि आप हमारे दर्शकों को यह बताएं कि इसका सिम्टम्स क्या है। अगर ये शुरुआती स्टेज में ही पकड़ लिया जाए तो क्या इसका पूरा क्योर संभव है? उसके बाद फिर हम आएंगे कि आप, आपका जो एक्सपर्टीज है उस पर हम आएंगे, लेकिन हम ये समझना चाहते हैं कि ऑस्टियोआर्थराइटिस क्या स्टार्टिंग पीरियड में ही पकड़ा जा सकता है?
आपको जान के आश्चर्यचकित होंगे आप कि आप इस समस्या को छुपा नहीं सकते, चाहे आप जितने भी अज्ञान हो, आप अगर पढ़े लिखे नहीं हैं, आप छोटे बच्चे भी हो, तब भी आप इसको पहचान सकते हैं। ये जोड़ों का दर्द है और सब व्यक्ति दर्द समझ सकते हैं। दर्द बुढ़ापे में बार बार जोड़ों में हो रहा है, उठने में, बैठने में, सीढ़ी चढ़ने में, तो ये संकेत है कि आपके पैरों में ऑस्टियोआर्थराइटिस हो सकती है। इसकी पुष्टि एक्सपर्ट को करने दें, पर यह आपके लिए संकेत है कि आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस या आर्थराइटिस की समस्या हो रही है। वो न सिर्फ घुटनों में ही नहीं, किसी भी जोड़ में हो सकती है, एल्बो में हो सकती है, कंधों में हो सकती है, रीढ़ की हड्डियों में हो सकती है। तो जहां जहां शरीर में जोड़ है वहां आर्थराइटिस की समस्या हो सकती है। सबसे पहला प्रथम संकेत आपको मिलता है, वहां दर्द शुरू होता है और उस दर्द से हम डॉक्टर्स आगे पता करते हैं कि क्यों, और इन्वेस्टिगेशन कराते हैं, x ray, MRI, CT scan, blood के टेस्ट, उससे हम उसका नामकरण करते हैं कि ये कौन सी वाली गठिया।
अच्छा, बहुत बढ़िया, ये आपने बहुत अच्छे से समझाया। अगर मैं अपनी बात करूं, मैं अपनी बात करता हूं ताकि दर्शक मुझसे भी कोरिलेट कर सकते हैं। मैं घूमता हूं, वॉक करता हूं, मस्त रहता हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन कई बार जब मैं नी को टच करता हूं, उसको ऐसे जैसे अपने हाथ से ही ठोक ठोकने की कोशिश करता हूं या टच करता हूं थोड़ा जोर से, तो हल्का पेन जैसा फील होता है। ये क्या बीमारी हो सकता है? क्या ये इसलिए हो रहा है कि हमने बायोलॉजी में पढ़ा था उम्र बढ़ती जाती है तो साइनोवियल फ्लूइड की कमी हो जाती है, उस वजह से होता है, सूखने लगता है, या ये भी कोई बीमारी का इंडिकेशन है कि अगर आप किसी जोड़े किसी किसी जॉइंट को टच करते हैं और वहां पर आपको पेन आता है तो ये भी किसी बीमारी का इंडिकेशन है?
ये सब एक तरह से आर्थराइटिस के ही सिम्टम्स हैं। आर्थराइटिस माइल्ड, मॉडरेट और सिवियर होती है। बहुत बार बहुत अर्ली होती है तो सब माइल्ड कहते हैं। उसमें साइनोवियल थिकनिंग हो सकती है, पैर मोड़ने सीधा करने में दर्द हो सकता है, ट्रोमेटिक हो सकती है, चोट लगने के कारण हो सकती है, हमने ज़्यादा एक्सरसाइज कर दी इसलिए हो सकती है। तो बहुत सारे उसके रंग रूप हैं। सभी प्रकार की गठिया को एक बास्केट में नहीं डाल सकते और सभी स्टेज को एक बास्केट में नहीं डाल सकते। पर स्टार्टिंग में बार बार दर्द होना ही उसका सबसे प्रथम लक्षण है जो हमें चिंता की तरफ डालता है। एक दो बार होना बहुत बड़ा कारण नहीं है, लेकिन बार बार होना, हमारे लिए रिपीटेड होना, ये एक तरह से इशारा है कि you need to see a doctor, आपको डॉक्टर की सलाह की जरूरत है।
तो एक बात मैं अपने दर्शकों को आपके हवाले से ये बता सकता हूं कि दर्शक, आपको अगर किसी भी जॉइंट में थोड़ा भी पेन हो रहा हो और बार-बार पेन हो रहा हो तो निश्चित तौर पर आप अपने चिकित्सक के पास जाएं, उनसे सलाह मशविरा करें, इसको बिल्कुल इग्नोर ना करें, क्योंकि अगर ये ज़्यादा बढ़ेगा तो आपके लिए ज़्यादा समस्या कर सकता है, आपके लिए ज़्यादा दिक्कत कर सकता है।
अब इंटरनेट ब्रेक हो रहा है।
इसलिए थोड़ा भी पेन हो और बार-बार हो तो निश्चित तौर पर आप अपने आसपास के डॉक्टर के पास जाएं, उनसे सलाह लें, इसको बिल्कुल नज़रअंदाज ना करें। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि डॉक्टर पटेल हमारे साथ हैं और ये हमारे साथ बनारस से जुड़े हुए हैं, इन्होंने बहुत ज़बरदस्त काम किया है, बहुत सारे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के सहारे ये हड्डी का इलाज करते हैं, जॉइंट रिप्लेसमेंट करते हैं। और इसकी बड़ी वजह यह है कि नए टेक्नोलॉजी के सहारे ऑपरेशंस में परफेक्शन बहुत ज़्यादा होता है, जिसको हम रोबोटिक सर्जरी कहते हैं। मैं चाहूंगा डॉक्टर पटेल कि आप रोबोटिक सर्जरी के बारे में थोड़ा बताएं कि आखिरकार जॉइंट रिप्लेसमेंट में रोबोटिक सर्जरी की जरूरत क्यों पड़ गई। कि एशिया में रिकॉर्ड है आपका सिंगल डे में मैक्सिमम ऑपरेशन करने का रोबोटिक सर्जरी के द्वारा, यह आपने रिकॉर्ड कायम किया है, मैं आपको आप बधाई के पात्र हैं। लेकिन मैं ये समझना चाहता हूं कि इसकी जरूरत क्यों पड़ती है? क्या ह्यूमन हैंड से बेहतर सर्जरी नहीं हो सकता जो रोबोटिक सर्जरी की जरूरत पड़ती है जॉइंट रिप्लेसमेंट के लिए?
रोबोटिक सर्जरी या रोबोट का कहीं पे भी इस्तेमाल या इस तरीके की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हम इसलिए करते हैं कि हम परफेक्शन ला सकें। जैसे जोड़ तो ह्यूमन भी सकता है लेकिन हम कैलकुलेटर का प्रयोग करते हैं, लिख हम सब सकते हैं लेकिन हम कंप्यूटर और टाइपराइटर इस तरीके का प्रयोग करते हैं। तो समय के साथ चीजें इवॉल्व होती हैं, हमारा साइंस टेक्नोलॉजी बढ़ता है, हम उसे अपने लाइफस्टाइल में भी लेकर आते हैं, जैसे कि हम मेडिकल साइंस में उसे लेकर आए, ताकि जो कार्य हम कर रहे हैं उसे और परफेक्शन मिल सके। जब परफेक्शन, जैसे अगर और साधारण में बात करूं, अगर मैं एक लाइन खींचता हूं तो एक हजार बार अगर लाइन खींचूंगा तो एक आध मिलीमीटर की फर्क हो सकती है, हालांकि मैं जीवन भर से खींच रहा हूं, पर अगर यही कार्य मैं रोबोट के द्वारा करूं तो उसमें वो एक आध मिलीमीटर का भी फर्क नहीं होगा। तो जोड़ प्रत्यारोपण में यह देखा गया है कि कंपोनेंट का सही बैठना, ये कंपोनेंट का सही बैठने का अर्थ है जो हम सतह लगाते हैं, ये बिल्कुल अगर साधारण बात करूं तो घोड़े की नाल जैसा है, तो उस नाल की फिटिंग सही बैठनी चाहिए। तो जो कंपोनेंट हम लगाते हैं, फीमर कंपोनेंट, टिबियल कंपोनेंट, उसका कट सही होना चाहिए, वो सही एंगल में प्लेस होना चाहिए, उससे जोड़ के ऊपर दबाव कम पड़ता है, उससे उस जोड़ की लाइफ बहुत बढ़ जाती है। रोबोट हमें एक और चीज का फ्रीडम देता है कट्स के साथ साथ कि हमें जो मांसपेशियों को संतुलित करना होता है, क्योंकि आप देखेंगे तो लोगों के पैर टेढ़े होते हैं, टेढ़े होते जाते हैं, इसलिए हम जॉइंट रिप्लेसमेंट की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि वो आखिरी रास्ता होता है। तो जब इस प्रकार के समस्याएं होती हैं तो रोबोट हमें बहुत कम मैनिपुलेशन के साथ, बहुत कम छेड़खानी के साथ सबसे बेस्ट रिजल्ट देने का कार्य करता है। तो रोबोट और डॉक्टर,
मैं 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 समझ गया बिल्कुल, और मैं चाहूंगा कि दर्शकों को यह बताऊं भी कि रोबोट की वजह से जो सर्जरी है उसमें परफेक्शन बहुत ज्यादा होता है, प्रिसीजन के साथ ऑपरेशन होता है, चांसेस उसमें खराबी का या बोन सेट करने का बहुत कम हो जाता है, मिनिमाइज हो जाता है, क्योंकि रोबोट करता है जो कि परफेक्शन के साथ करता है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
अब मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा, क्योंकि अक्सर मैंने देखा है, सुना है, अपनी फैमिली में भी देखा है, बुढ़ापे में लोग वॉशरूम जाते हैं, चलते फिरते गिर जाते हैं और उनका कूल्हा टूट जाता है। और कूल्हा टूटना इतना खराब होता है, मान लीजिए वो एट्टीज़ के अस्सी साल के उम्र में हो, पचहत्तर साल के उम्र में हो, और कहा पहले ये जाता था कि इनका कूल्हा अब चेंज करने का कोई मतलब नहीं है, पर अगर आप चेंज नहीं करो तो वो कोई भी दैनिक कार्य खुद कर नहीं पाते हैं, उनकी लाइफ बड़ी ही बर्डनसम हो जाती है। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या कूल्हे के चेंज में भी आपके यहाँ रोबोटिक सर्जरी के द्वारा इस तरह की सुविधा है क्या?
कूल्हे में भी रोबोटिक्स का बहुत यूज है।
जिन उस एज उम्र की बात हम लोग कर रहे हैं, जो बूढ़े गिर जा रहे हैं, तो गिरने का कारण है क्योंकि उनके गठिया होती है, इनकोऑर्डिनेशन होता है, रात में उठते हैं तो सुनने की क्षमता कम हो जाती है, आंखों से दिखता कम है, इसलिए उनको फ्रैक्चर्स होते हैं। तो जब भी इस प्रकार का होता है तो एक सर्टेन में, जब इंट्रा कैप्सुलर फ्रैक्चर उसे कहते हैं, जब नेक टूटती है, तब हम लोगों को हिप रिप्लेसमेंट पार्शियल या टोटल, हो सकता है हम आधे गोले को चेंज करें और टोटल में हम दोनों सरफेस को चेंज करते हैं, एस्टाबुलम और हेड को भी। तो इसमें भी हम रोबोट का इस्तेमाल करते हैं और लोगों को इससे भी एडवांटेज होता है। हालांकि ये एडवांटेज हम लोग यंग में ज्यादा देखते हैं, जो यंग है उनको भी गठिया के कारण उनके जोड़ खराब हो जाते हैं। As young as fourteen year, चौदह साल की उम्र तक के लड़कों का, लड़कियों का हम लोग सर्जरी करें, उनमें रोबोट का इस्तेमाल बहुत ज्यादा बेहतर हो जाता है, बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, ताकि हम उस चीज को वेल प्लेस करें और वो कुल्हा, वो घुटना सालों साल चले, जितना मैक्सिमम उसको चलना चाहिए।
सालों साल चले, मैक्सिमम चलना चाहिए। तो क्या ऐसा होता है कि आप रोबोट के साथ सर्जरी करते हैं तो वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है, मतलब वो बच्चा, एडल्ट या बूढ़ा सही तरीके से अपना दैनिक कार्य कर सकता है, चल सकता है, उस उसके पास जो ओरिजिनल चीजें थी, जो बॉडी पार्ट्स था वो हट भी गया और आप अब आपने रोबोटिक सर्जरी किया है, तो क्या कोई डिफरेंस मालूम होता है? कुछ स्टिफनेस रहता है, कोई तरह की दिक्कत रहती है?
सही समय पे सर्जरी बहुत जरूरी है।
जी।
जब आइडियल टाइम हो, अगर हम तब सर्जरी कराते हैं तो उसके रिजल्ट बहुत ही बढ़िया, उम्दा। हमारे समाज में, घर परिवार में बहुत सारे लोगों हैं जिनका जॉइंट रिप्लेसमेंट हो चुका है, अगर वो आपको बताएंगे नहीं तो आप पहचान नहीं सकते, पकड़ नहीं सकते कि उनका कोई कुल्हा या घुटना हमने बदला है। वो बिल्कुल हो जाता
तो ये बताइए, ये बताइए, एक बड़ा मिथ रहता है कि 80 साल के आप हो गए, आपको कूल्हा चेंज कराने की अब जरूरत नहीं है, आप कूल्हा चेंज कराएंगे तो आपकी जान जा सकती है। ये मिथ है या आप चेंज कराया जाना चाहिए? अगर कूल्हा टूट गया है बड़े बुजुर्ग का तो उनको चेंज कराया जाना चाहिए, क्योंकि छोटे शहरों में इस तरह की बात होती है कि अब इस उम्र में क्या चेंज कराना, क्योंकि ऑपरेशन होगा तो मौत भी हो सकती है, तो जिंदा रहने के लिए उसको चेंज कराने की जरूरत नहीं है। क्या करना चाहिए?
है। ये एक गलत धारणा है, जैसा कि आपने सही कहा कि अभी उस प्रकार से जैसे एक्सेप्टेंस मेट्रो शहरों में है, वैसी छोटे शहरों में नहीं आई है। ऑपरेशन से जान जाने का कोई खतरा नहीं होता। अब जैसे सब चीज में एडवांसमेंट आया है, एनेस्थीसिया के टेक्निक्स में भी आया। अब से उस हिस्से को सुन्न करते हैं जहां हमें सर्जरी करनी होती है, ना पेशेंट बेहोश होता है, ना उसे कहीं कोई दर्द होता है। ऑपरेशन के चंद घंटों के बाद, चार से छह घंटे के बाद वही अस्सी साल का वृद्ध खड़ा हो सकता है, चल सकता है, और दूसरे तीसरे दिन वो अपने घर और सामान्य वॉकर से चलता हुआ चले जाते हैं।
तो ये एक पुरानी धारणा थी और अब मैं आपको बताऊं, बनारस और आसपास के क्षेत्रों में भी ये धारणा खत्म सी हो चली है। अब ऐसा पूछने और देखने वाले लोग नहीं मिलते। रही बात 80 साल पे कराना चाहिए या नहीं, जरूर कराना चाहिए, क्योंकि जीवन चलने के लिए बना है, उसे बिस्तर पे बैठाकर रोगों का घर बनाने के लिए नहीं।
तो ये आप बहुत बड़ी बात कहते हैं। मुझे लग रहा है कि हमारा इंटरव्यू जब लोग देखेंगे तो वृद्धों में भी एक होप जगेगा, क्योंकि उन्हें लगता है कि इस उम्र में अगर हड्डी टूट गई तो अब ऐसे ही हमें जीना पड़ेगा, भगवान ने हमें ये कष्ट भोगने के लिए ही इस तरह का तकलीफ दिया है। ये इस तरह की बातें लोग कहते हैं, कहते हैं 80 साल 75 साल के बाद ऑपरेशन ठीक नहीं होता, इसमें जान जाने की गुंजाइश बहुत ज्यादा रहती है। इस तरह की बात मैं छोटे शहरों में बहुत ज्यादा सुनता हूं, इसलिए मैंने आपसे ये सवाल पूछा।
आपने बहुत अच्छा करा ये सवाल पूछकर, पर ये हमारी सोच है कि अभी हम भगवान ने भोगने के लिए भेजा है, भगवान ने हमें जीवन जीने के लिए भेजा है और वो आपको बेहतर समझता है, इसलिए इस उम्र पे भी आपको चुनौती दी है कि आप फिर से खड़े होकर समाज को, घर परिवार को सही रास्ता चलकर दिखा सके।
डॉक्टर पटेल, एक बात मुझे और भी समझाएं कि आखिरकार बुढ़ापे में ऐसा क्या होता है कि चलते फिरते भी हड्डियां टूट जाती हैं? क्या हम बुढ़ापे में अपने हड्डियों का देखभाल कैसे करें? ठीक है, अगर टूट जाती हैं, रिप्लेसमेंट की जरूरत है तो आपके पास जाना चाहिए, पर बुढ़ापे में या ज्यों-ज्यों हमारी उम्र बढ़ती जा रही है, हम अपने हड्डियों का देखभाल कैसे करें? क्योंकि कई बार हमने कई बूढ़े लोगों से बात की है, उन्हें पता ही नहीं चलता कि उनकी हड्डी कैसे टूट गई, वो चल फिर रहे थे, उनकी हड्डी टूट जाती है। तो आखिरकार बोन में होता क्या है, कौन सा ऐसा बायोलॉजिकल चेंज होता है या बुढ़ापे में कौन से मिनरल्स की कमी हो जाती है जिस वजह से चलते फिरते उनकी हड्डियां टूट जाती हैं?
बुढ़ापे में हमें ऑस्टियोपोरोसिस जैसी समस्या होती है। ऑस्टियोपोरोसिस क्या है कि हमारे कैल्शियम हमारे शरीर से निकलने लगते हैं और जो हमारी हड्डी ठोस थी अब वो लूज स्पंजी हो जाती है। जैसे आप समझे एक लकड़ी जो बहुत बढ़िया थी पर उसे दीमक ने खा लिया तो वह कमजोर हो गई, अब वो लोड नहीं ले पाती, थोड़ी सी भी बेंडिंग हुई, गिर गए तो टूट जाती। फीमेल्स में ये समस्या बहुत ज्यादा है। मीनोपॉज के बाद तकरीबन 60-65 के बाद उनमें हड्डियों की ऑस्टियोपोरोसिस बहुत ज्यादा होती है। और जैसा कि आप जानते हैं बहुत कम औरतें अपना ध्यान रख पाती हैं, वो अपने बच्चों में, घर परिवार में बिजी रहती हैं और अपना ध्यान बहुत कम रखती हैं। और सही से ध्यान न रख पाना, कैल्शियम विटामिन न लेना, इससे हड्डियां और कमजोर होती जाती हैं। बढ़ती उम्र के साथ, बैलेंस खो देने के साथ, कहीं टकरा जाने से के साथ, फिसल जाने के साथ जैसे ही गिरती है और उनकी हड्डियां टूट जाती। तो इसका सबसे सरल बचाव का रास्ता है सुबह आधा घंटा, सर्दियों का मौसम आने वाला है, आधे घंटे सुबह बैठें, ताजी धूप लें, एक्सरसाइज करें, कैल्शियम लें, किसी भी प्रकार में लें। और हमें लगता है कि अभी भी बहुत सारे लोग दूध पीते हैं और उन्हें पीना चाहिए, मैं इसका कहीं से विरोधी नहीं हूँ। कैल्शियम दूध पिएं और अपना ध्यान रखें। अगर आपके कुछ भी समस्या आपको लगती है तो आप उसे छुपाइए नहीं, उसे एक्सप्रेस करिए अपने घर परिवार बेटों बच्चों से, ताकि हम उसमें और आपकी मदद कर सकें और हड्डी फ्रैक्चर जैसी समस्याओं को बचा सकें।
चलिए, आपने रिकॉर्ड कायम किया बनारस में, एक दिन में रोबोटिक सर्जरी का रिकॉर्ड कायम किया हुआ आपने। पर मैं एक सीधा सा सवाल पूछूंगा, क्योंकि छोटे शहर के लोगों की ये जेन्युइन समस्या होती है और मुझे लगता है ये वीडियो जो देखें उनको ये जानकारी तो हो, क्योंकि रोबोटिक सर्जरी ये क्रांति ला चुका है जॉइंट रिप्लेसमेंट में, और इस क्रांति को लाने में आपकी भी बड़ी भूमिका है, क्योंकि मुझे लगता है बनारस से बहुत ऐसे छोटे-छोटे शहर और गांव जुड़े हैं जहां के लोग आकर के और इस सिस्टम का फायदा ले रहे होंगे। मैं, मैं, मेरा सीधा सवाल है कि क्या ये रोबोटिक सर्जरी ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है क्या? आम लोगों की पहुंच से ज़्यादा एक्सपेंसिव है क्या?
आ, बिल्कुल ऐसा नहीं है, ये कुछ हजार रुपए ही ज्यादा पड़ सकता है। और आप जानते हैं कि ये उत्तर प्रदेश का पहला रोबोट हम लोगों ने लगाया था, इस मकसद से लगाया था कि उस जो सुविधाएं दिल्ली, बॉम्बे इस तरीके के मेट्रो सिटीज में मिल रही हैं वो बनारस और उत्तर प्रदेश के लोगों को भी मिले। आ, बहुत मिनिमम कॉस्ट या आप समझे बिल्कुल ना कॉस्ट के बराबर हम उसे रखते हैं। हम अपने सभी मरीजों को इस बात के लिए प्रेरित करते हैं कि आप रोबोटिक टेक्नोलॉजी का फायदा उठाएं और जहां तक हमसे होता है हम उसे करीब करीब फ्री रखते हैं। जहां वो हमारी कुछ मजबूरियां आती है, लेकिन वो पैसा बहुत ज्यादा नहीं है, वो कुछ चंद हजार रुपए ही एक्स्ट्रा है।
चलिए, तो मुझे लगता है कि इस लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के जरिए आप परफेक्शन के साथ लाखों लोगों का इलाज कर रहे हैं और बनारस जैसा शहर जो कि कई गांवों से जुड़ा है, छोटे-छोटे शहरों से जुड़ा है, तो जो भी ये हमारा वीडियो देखेंगे उन्हें अगर इस तरह की दिक्कत होगी, चाहे वो 80 साल के हों, चाहे 40 साल के हों और चाहे 14 साल के हों, तो उनके भीतर जरूर होप जगेगा कि हर तरह की बीमारी का इलाज है और अगर ऑपरेशन की भी जरूरत है तो वो पूरे परफेक्शन और प्रिसीजन के साथ हो सकता है। उसके लिए दिल्ली बॉम्बे जाने की जरूरत नहीं है, ये बनारस में ही संभव है। क्या मैं सही कह रहा हूं डॉक्टर पटेल?
आप बिल्कुल सही हैं, आप बिल्कुल सही हैं।
आप अपने तरफ से कुछ दर्शकों को कहना चाहेंगे?
विश्व आर्थराइटिस दिवस आ रहा है, वो 12 अक्टूबर को हम लोग मनाते हैं। इस साल का उनका थीम है कि जागरूक बने और अपनी समस्याओं को अपने डॉक्टर से सलाह मशवरा करके बेहतर रिजल्ट पाए।
मैं TV9 के माध्यम से सभी लोगों को कहना चाहूंगा, अपनी समस्याओं को छुपाएं नहीं, आप उसे बार-बार एक्सप्रेस करें, अनेकों लोगों से एक्सप्रेस करें, पर तब तक चुप ना बैठें, तब तक शांत ना बैठें जब तक आप समस्या का 100% सोल्यूशन ना पालें। तो अगर आप कोशिश करेंगे, हम लोग आपकी पूरी मदद करने के लिए हैं। और अगर आपको लगता है कि आपको जॉइंट की सर्जरी की आवश्यकता है, अ, हम पिछले 40 सालों से ये सेवा दे रहे हैं वाराणसी में, अब हम और प्रिसीजन के साथ दे रहे हैं। आप जब चाहें हमारे द्वार खुले हैं, आप 24 घंटे हमसे संपर्क कर सकते हैं।
चलिए, तो देखिए ये लोगों के बीच उम्मीद भरी बातें, और इन्होंने एक बात बहुत जोरदार तरीके से कही जिसको मैं रिपीट कर देता हूं कि आप तब तक ना बैठें जब तक आप नॉर्मल ना महसूस करें। मतलब अगर आप बीमार हुए भी हैं तो उसका पूरा इलाज संभव है और पूरा इलाज विद परफेक्शन संभव, संभव है, विद प्रिसीजन संभव है। मतलब अगर आपको जॉइंट रिप्लेसमेंट की भी जरूरत पड़ेगी, किसी भी तरह की आर्थराइटिस है तो पहले से आप चौकन्ने रहें। थोड़ा भी दर्द हो रहा है और बार-बार हो रहा है तो अपने आसपास के डॉक्टर से सलाह मशविरा करें। लेकिन अगर ये दर्द कंट्रोल नहीं हो रहा है तो आप बिल्कुल ना घबराएं। आप ये समझ लें कि हर बीमारी का इलाज है। अगर जॉइंट रिप्लेसमेंट की भी, भी जरूरत है तो वो पूरे परफेक्शन के साथ संभव है। इसके लिए बनारस भी आप जा सकते हैं। डॉक्टर पटेल हमारे साथ हैं, इनको, अ, एशिया में इन्होंने ख्याति प्राप्त की है, इन्होंने बहुत सारे ऑपरेशन किए हैं और एक दिन में इतने रोबोटिक सर्जरी इन्होंने किया है कि इन्होंने रिकॉर्ड कायम किया है। और जिस दावे के साथ कह रहे हैं कि किसी भी तरह के अर्थराइटिस का इलाज ये कर सकते हैं और महज कुछ हजार रुपए में करते हैं, बहुत ज़्यादा खर्चा भी नहीं है। तो ये भी एक बड़ी बात कह रहे हैं। डॉक्टर स्वरूप पटेल, आपने हमसे बात की और हमारे जरिए आप लोगों की, के भीतर जो होप जगा रहे हैं, उम्मीद जगा रहे हैं, क्योंकि कहा यह जाता है कि एक बार आर्थराइटिस हो गया तो आपको लाइफ लॉन्ग इसको कैरी करना होगा, और आप सीधा इसको कह रहे हैं कि नहीं, हर तरह की बीमारी का इलाज है और अगर रिप्लेसमेंट भी करना है तो परफेक्शन के साथ संभव है। इसके लिए ह्यूमन हैंड नहीं, रोबोटिक सर्जरी की भी ज़रूरत पड़ती है तो हमारे पास है, और हो सकता है इंडिया में और भी कई जगह पर होगा। पर आप ये कह रहे हैं कि इलाज संभव है, तो मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ी उम्मीद है। लोग जो इस वीडियो को देखेंगे निश्चित रूप से लाभान्वित होंगे। और आपने जो प्रिकॉशन लेने की बात कही है, मुझे लगता है उसका भी लोग ध्यान रखेंगे कि किस तरीके से कैल्शियम का अपने डाइट में लें, और जो बड़े बुजुर्ग हो रहे हैं उनमें ऑस्टियोपोरोसिस की गुंजाइश बहुत ज़्यादा है, तो कैसे अपने बोन का ध्यान रखें जिससे कि उनका बोन बुढ़ापे में टूटे नहीं, और इनकेस अगर कोई दिक्कत है तो उसका इलाज कैसे करें। इस सारी जानकारी आपने दी, इसके लिए डॉक्टर स्वरूप पटेल बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया। तो TV9 से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। तो ये थे डॉक्टर स्वरूप पटेल, जिन्होंने पूरी जानकारी दी कि जॉइंट रिप्लेसमेंट किस तरीके से रोबोटिक द्वारा किया जा सकता है और किसी भी तरह के अर्थराइटिस का इलाज संभव है। तो निश्चित तौर पर आप इस वीडियो को देखें और साझा करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में फैलाएं ताकि इस बीमारी को लेकर के तमाम जो भ्रम है वो दूर हो सके। 12 तारीख को विश्व अर्थराइटिस डे भी है, तो आपसे दिवस भी है, तो आप समझ सकते हैं कि लोगों के बीच में जागरूकता के लिए ये क्यों ज़रूरी था, इसलिए हमने आपके बीच ये वीडियो लाने का प्रयास किया है। बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया। इस प्रोग्राम में इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप लगातार देखते रहिए TV9। धन्यवाद, नमस्कार।